हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है, CTET का जो एग्ज़ाम है, ठीक है, वो 31 जनवरी को होने वाला है और आज से जो है केवल एक दिन का समय आपके लिए बचा हुआ है, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। जी हाँ फ्रेंड्स, ये इंस्ट्रक्शन जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है क्योंकि ये जो इंस्ट्रक्शन है जो आप एग्ज़ाम देने जाते हैं तो वहाँ पर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। साथ ही फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि जो इंस्ट्रक्शन है, अब किसी किसी छात्र के जो है एग्ज़ाम जो देने जा रहे हैं उनके Admit Card में कुछ गलती है, किसी के एप्लीकेशन फॉर्म में कोई गलती है, तो उसका क्या समाधान किया जाए, तो वीडियो में अंत तक बने रहेगा। वीडियो को लाइक नहीं किया हो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Technical Hindi Guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर कर दें जिससे सभी स्टूडेंट्स को इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो देखिए फ्रेंड्स, जिन जिन छात्रों का भी इकतीस जनवरी 2021 को CTET का एग्ज़ाम है, ठीक है, एक ही दिन एग्ज़ाम होगा और जिन जिन का भी एग्ज़ाम है, ठीक है, वो छात्र इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप ना करें क्योंकि बाद में आपको दिक्कत हो सकती है जब आप मान लीजिएगा जो भी इंस्ट्रक्शन है वो इंस्ट्रक्शन रीड करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि CTET का जो एग्ज़ाम है वो हाई लेवल का एग्ज़ाम रहता है, ठीक है, ये वहाँ पर जितनी भी एक्टिविटीज़ रहेंगी वो सभी आपकी स्ट्रिक्टली स्ट्रिक्टली रहेंगी। तो चलिएगा, टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बता दूं आपको कि जितने भी स्टूडेंट्स हैं Admit Card तो उम्मीद है कि सभी डाउनलोड कर चुके होंगे, लेकिन Admit Card के साथ साथ यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन भी दिए गए हैं और कुछ अलग से इंस्ट्रक्शन उन्होंने दिए हैं, वो इंस्ट्रक्शन इस वीडियो हम देखेंगे। तो देखिए फ्रेंड, जब आप Admit Card डाउनलोड करेंगे तो Admit Card डाउनलोड करने के बाद आपके सामने सबसे पहला पेज जो आएगा वो यहाँ पर सेल्फ डिक्लेरेशन का आएगा, ठीक है, Central Board of Secondary Education CTET January 2021। तो इसमें सेल्फ डिक्लेरेशन में आपको कैसे भरना है, क्या भरना है, तो यहाँ पर भी बोला गया है, आप सभी को पता है कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन चल रही है अभी। कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन के कारण यहाँ पर काफ़ी स्ट्रिक्टली रखा गया है। अगर आपको कफ आता है, ठीक है, जो मुंह से कफ आता है, अगर कफ आता है तो उस पर टिक कर दीजिएगा, अगर नहीं आता है तो टिक नहीं करें। उसके बाद अगर आपको फीवर है, जब एग्ज़ाम देने जा रहे हो, अगर उस टाइम आपको फीवर रहता है, ठीक है, अगर फीवर हो तो आप इसमें टिक कर दीजिएगा, अन्यथा टिक ना कीजिएगा। अगर आपको सर्दी वगैरह, कोल्ड, रनी नोज़ वगैरह कुछ भी हो, कोल्ड सर्दी वगैरह, तो यहाँ टिक कर दीजिएगा, अगर नहीं है तो कुछ भी टिक ना कीजिएगा। अगर आपको जो है ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो तो ब्रीथिंग प्रॉब्लम अगर आपको होती हो तो यहाँ टिक कर दीजिएगा इस तरह से, अगर नहीं हो तो कुछ भी फिल ना करें, ब्लैंक ही छोड़ दें अगर आप पूरी तरह से फिट हों तो। क्योंकि फ्रेंड्स कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन के कारण अगर आपको ऐसी कोई बीमारी होती है जो यहाँ पर दी गई है, जैसे कफ, फीवर, सर्दी वगैरह, ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो, तो वहाँ पर आपको इस तरह का स्ट्रिक्टली फॉलो किया जाएगा, आपको स्ट्रिक्टली देखा जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन के कारण सभी छात्रों को सोशल डिस्टेंसिंग बनाने के लिए जो है बोला गया है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी के साथ साथ आपको यहाँ पर अपना कैपिटल लेटर में अपना नाम लिखना है, रोल नंबर लिखना है और एग्ज़ाम डेट तो यही है, इकतीस को एग्ज़ाम होगा, लेकिन किस शिफ्ट में एग्ज़ाम आपका है वो यहाँ पर शिफ्ट डाल दीजिएगा। एग्ज़ाम सेंटर का नाम क्या है, क्या एड्रेस है, वो यहाँ डाल दीजिएगा, अपना signature यहाँ कर दीजिएगा। बकाया फ्रेंड्स आपको कुछ नहीं करना है। उसके बाद आपके नीचे जस्ट आपका Admit Card होगा, ठीक है। तो Admit Card आपका होगा नीचे, ठीक है। सिक्योरिटी के लिए मैं आपको इसे दिखा नहीं सकता। तो जो आपका एग्ज़ाम होगा, ठीक है, वो एग्ज़ाम आपका दो पेपर होगा, ठीक है, फर्स्ट पेपर सेकंड पेपर। इकतीस तारीख को ही एग्ज़ाम होगा, एक सुबह वाला साढ़े नौ बजे से बारह बजे तक होगा, फिर दूसरा दो बजे से साढ़े चार बजे तक आपका एग्ज़ाम कराया जाएगा, ठीक है। तो ये टाइमिंग आपकी एग्ज़ाम की। अब जो इंस्ट्रक्शन इसमें दिए गए हैं अलग से, वो इंस्ट्रक्शन मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर जो है कुछ इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। इसमें बोला गया है कि dear candidates, you are aware that C B S E is conducting CTET exam on इकतीस जनवरी 2021 Sunday. This examination will be conducting during COVID nineteen and would be conducted only for one days. एक दिन में आपका इकतीस जनवरी को एग्जाम होने वाला है, ठीक है, सी बी एस ई का, CTET का। Board has been elaborated agreement for the safe conduct of examination at all examination centres by, ठीक है, जो यहाँ पर कुछ नहीं दिया गया है, जो इंपॉर्टेंट है वो बताता हूँ आपको। <clears throat> देखिएगा यहाँ बोला गया है कि जब आप एग्ज़ाम देने जाते हैं तो आपको you will carry pocket hand sanitizer, पचास एम एल का सैनिटाइज़र लेकर जाना होगा, ठीक है, जो कि ट्रांसपेरेंट बोतल आपकी होगी, पचास एम एल की आती है सैनिटाइज एक बोतल आती है, वो लेकर जानी होगी, जो कि पॉकेट हैंड होगी, ठीक है। आप छोटी सी बोतल आती है, ज़्यादा बड़ी नहीं, जिससे आप अपनी पॉकेट में भी रख सकते हैं, जेब में भी रख सकेंगे। उसके बाद यहाँ पर बात की जाए तो आगे फ्रेंड्स बोला गया है कि you will carry face mask, आपको जो है अपना फेस मास्क लेकर आना होगा, अपना फेस मास्क आपको लगाना होगा। Hand gloves only on hands, transparent water water bottle for personal use, अपने पर्सनल यूज के लिए पानी की बोतल लानी होगी आपको। Admit Card लाना होगा, साथ ही आपको अपना आइडेंटिटी कार्ड लेकर आना होगा, लाइक जिस तरह से आधार कार्ड होगा, driving licence, voter ID, PAN card, कुछ भी आप ला सकते हैं, साथ में अपना Admit Card. तो ये जो यहाँ पर बताए गए हैं ये लाना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अगर इसमें से कुछ भी मिस होता है आपको एग्जाम नहीं देने दिया जाएगा। दूसरी बात यह है फ्रेंड्स कि अगर आप किसी भी टाइम सैनिटाइज़र की बोतल नहीं लाते हैं तो भी कोई बात नहीं होगी, पानी की बोतल नहीं लाते हैं फिर भी कोई बात नहीं है, लेकिन जो भी और अदर जितने भी इसमें बताए गए हैं लाने के लिए वो सभी आपको लाने पड़ेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं कि साहब आप सैनिटाइज की बोतल नहीं लाए तो आपको एग्ज़ाम नहीं देने दिया जाएगा, पानी की बोतल नहीं लेकर आए तो आपको एग्ज़ाम नहीं देने दिया जाएगा, ऐसी कोई यहाँ से कंडीशन नहीं है। हालांकि ये आपकी सेफ्टी सेफ्टी के लिए ही बताया जा रहा है। अगर आपके पास है आप खरीद सकते हैं तो लेकर जाइएगा, अच्छा रहेगा, ठीक है, क्योंकि आप हर जगह कहीं ना कहीं अपने हाथ ज़रूर लगाएंगे। जब आप बैठेंगे, आप टेबल होगी, ठीक है, तो वहाँ अपने हाथ को जो है सैनिटाइज कर सकेंगे। तो आपके लिए ले जाइएगा, अच्छा रहेगा अगर आप ले जाते हैं तो। दूसरा कंडीशन ये है कि you will cover your nose and mouth with mask. जो आपका देखिएगा पूरा आता है, आपका मुंह जो पूरा है, ठीक है, तो वो पूरा मुंह ढकने के लिए एक मास्क आता है, ठीक है, जिसमें आपका नोज़ वगैरह माउथ सभी कुछ ढक जाता है। तो ऐसा जो लेकर आइएगा, कवर कीजिएगा अपना पूरा। You will follow social distancing norms strictly, आपको स्ट्रिक्टली जो है सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना होगा। You will carry your own drinking water, आपकी ड्रिंकिंग वाटर जो है वो लेकर आनी होगी अपनी खुद की। You will not exchange or loan articles inside examination room, examination room में जब आप जाएंगे तो वहाँ पर एक्सचेंज नहीं कर पाएंगे, ठीक है। You will use safe mode the transportation for coming to the examination centre and returning back to home, ठीक है। तो ये कुछ इंस्ट्रक्शन थे जो कि फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट है, आप इसको रीड कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, मैं आप यहाँ पर एक बार इसको खुद से रीड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर बात आती है, मुझे कई छात्र बार बार कमेंट्स कर रहे थे कि सर हमारे Admit Card में कुछ गलती है, ठीक है, हमारे एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ गलती है, तो अब हम क्या करें, क्या हमको एग्ज़ाम देने दिया जाएगा या फिर नहीं देने दिया जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर बोला गया है, कुछ नोट में दिया गया है कि in case signature and और photograph of the candidates is are missing or not provide visible or not pertaining to the candidates in the above online admit card uh, for CTET January 2021, such candidates are advised to send scanned copy of their signature and photograph to CTET unit through email on email ID यहाँ दिया है ctetjuly20@gmail.com, ये आपके Admit Card पर नीचे लिखी होगी, जस्ट आपके Admit Card के नीचे। और contact CTET unit for inclusion of the same in admit card. Candidates having admit card without proper visual visual photograph and signature will not be allowed appear CTET exam January 2021 in the in any condition. देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये बोला गया है कि अगर आपका जो Admit Card है उसमें कोई signature वगैरह की गलती है, signature सही नहीं आ रहा हो, ठीक है, या आपका फ़ोटो सही नहीं हो, तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है, इस मेल आईडी पर ये जो दी है ctetjuly20@gmail.com, इस मेल आईडी पर आपको जो है एग्ज़ाम से पहले, ठीक है, एग्ज़ाम से पहले यानी इकतीस जनवरी से पहले पहले आपको अपना signature अगर सही नहीं है तो signature स्कैन करके सेंड कर दीजिएगा, फ़ोटो सही नहीं तो फ़ोटो स्कैन करके इस पर सेंड कर दीजिएगा, अन्यथा अगर आप ऐसा नहीं करते तो आपको एग्ज़ाम नहीं देने दिया जाएगा, ठीक है। ये कंडीशन है, आपको एग्ज़ाम नहीं देने दिया जाएगा। बहुत से छात्र ऐसे भी हैं जिनके एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ गलती है, ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय उनसे कुछ गलती हो गई है, तो आप क्या कीजिएगा, मेल आईडी पर, ये मेल आईडी पर मेल ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि अगर आपके Admit Card में कुछ, आपका जो आइडेंटिफिकेशन कार्ड है, आधार कार्ड, पैन कार्ड, उसमें कुछ और नाम है, आपके Admit Card या एप्लीकेशन फॉर्म में कुछ गलत हो गया, आपका कुछ और नाम है, तो ऐसे में आपको एग्जाम तो नहीं देने दिया जाएगा। लेकिन आप क्या करना है, हो सकता है आपको देने दिया जाए, तो आपको करना क्या है कि आपका जैसे मान लीजिएगा एक स्टूडेंट्स है जिन्होंने मुझे कॉल किया, मैसेज किया, उन्होंने ये बोला था कि सर हमारा जो एप्लीकेशन फॉर्म है, तो एप्लीकेशन फॉर्म में हमारी गलती ये हो गई थी कि हमने जो हमारा सही नेम है वो सही नेम अपने एप्लीकेशन फॉर्म में नहीं भर पाए, कुछ गलती से वो मिस हो गया, हमारे Admit Card में कुछ और सर नेम गलत है या क्या है मुझे कंफर्म नहीं रहा, लेकिन उनका आइडेंटिफिकेशन कार्ड में कुछ और है। तो ऐसे में आपको क्या करना है, इस मेल आईडी पर मेल कर देना है, ठीक है। और मेल करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, एग्ज़ाम देने जाइएगा, वहाँ जाइएगा तो वो अगर कहते हैं कि आपको एग्ज़ाम नहीं देने दिया जाएगा तो आप एक बार इसको ज़रूर दिखा दीजिएगा मेल को कि सर हमने ऐसे से CTET के लिए मेल भी किया है, ठीक है। तो हालांकि अगर कुछ गलत होता है तो एग्ज़ाम नहीं देने दिया जाएगा, लेकिन अगर आपने एप्लीकेशन फॉर्म में सही भरा है और Admit Card में कुछ गलत हो गया है तो तो आपको एग्ज़ाम देने दिया जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आपने एप्लीकेशन फॉर्म में ही गलत कर दिया है तो दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो इस पर मेल कर दीजिएगा और बकाया जो भी रहेगा, ठीक है, वो तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है। तो ये है कुछ इम्पोर्टेंट, और आप अपना जो कुछ भी डॉक्यूमेंटेशन रहते हैं वो लेकर जाइएगा, ठीक है। पेन वगैरह जो कुछ भी लेते हैं ओ एम आर सीट पर आपका एग्ज़ाम कराया जाएगा, पेन वगैरह लेकर जाइएगा, ठीक है। तो ये है फ्रेंड्स कुछ अपडेट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए थे। तो इसके रिगार्डिंग जो भी कैंडिडेट्स की क्वेरी वगैरह हो तो कमेंट में पूछ सकते हैं।